Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे PT365 जो कि हमारी इकॉनमी की है। तो काफ़ी टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जिसमें कि हम लोग एग्रीकल्चर कमोडिटी ट्रेडिंग में जितने भी टॉपिक्स है जो कि न्यूज़ में रहे हैं और आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सारे टॉपिक्स को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले टॉपिक है एग्रीडेक्स। तो एग्रीडेक्स है क्या, इसके बारे में समझते हैं। तो national commodity and derivative exchange, इनके द्वारा अनाउंस किया गया है कि कंट्री की फर्स्ट एग्रीकल्चर फ्यूचर्स इंडेक्स, जिसका नाम एग्रीडेक्स रखा गया है, उसकी कमिसमेंट के लिए। तो इसका ट्रेडिंग किया जाएगा, यानी कि commencement of trading in the country's first agriculture future index. तो ये एग्रीडेक्स क्या है ये आप समझ गए कि हमारे यहाँ जो है एग्रीकल्चर फ्यूचर इंडेक्स है जो कंट्री का पहला होगा, और यहाँ पे बात रखी गई है कि अब ट्रेडिंग की जाएगी national commodity and derivative exchange के द्वारा, ये अनाउंस किया गया है। तो ये जो national commodity derivative exchange AGRIDEX है, ये हमारे इंडिया का first return based agriculture future index होगा, जिसमें कि मेनली हम लोग टेन जो लिक्विड कमोडिटीज़ है ना उसके परफॉर्मेंस को ट्रैक करेंगे, जो आप देखो कि खरीफ और रबी सीज़न दोनों में यहाँ पे होते हैं, और इसको ट्रेड किया जाएगा यहाँ पे N C D E X के प्लेटफॉर्म में। ठीक है, तो खरीफ सीज़न और रबी सीज़न, खरीफ सीज़न जो गर्मियों में आपको देखने को मिलेगा, मेनली ये आपका जब मानसून आता है तो जून के टाइम में आपको देखने को मिलेगा, अप्रैल से ये आपका अक्टूबर तक चलता है, नवंबर, उसके बाद नवंबर से आपका स्टार्ट, अक्टूबर में ही शोइंग स्टार्ट हो जाती है रबी सीज़न की, उसके बाद आपका मार्च तक चलता है। ठीक है, तो ये आपका खरीफ और रबी सीज़न के लिए यहाँ पे किया जाएगा। और टेन कमोडिटीज़ क्या क्या है इसको पहले देख लीजिए। सबसे पहले कैस्टर सीड है, उसके बाद चना है, कोरिएंडर है, कॉटन सीड है, ऑयल केक है, गौर गम है, गौर सीड है, जीरा है, मस्टर्ड सीड है, रिफाइनरी सो, सोय ऑयल है और सोयाबीन है। तो इतने सारे टेन कमोडिटीज़ है, इसको रटने मत बैठ जाइएगा, बस एक बार ध्यान में रख लीजिए तो आपका काम हो जाएगा। कोई भी रिलेटेड कमोडिटीज़ का ग्रुप जो है ना वो यहाँ पे फोर्टी परसेंट से ज़्यादा, यानी कि टोटल वेट जो इस इंडेक्स में है वो फोर्टी परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट नहीं होना चाहिए। और ये इंश्योर करना है कि इसमें डाइवर्सिफिकेशन हो। It means कि जो भी कमोडिटीज़ यहाँ पे रखा जा रहा है वो आपके विभिन्न विभिन्न तरीके का हो। जैसे कि आप देखो कि यहाँ पे एक जगह हम लोग कैस्टर सीड की बात कर रहे हैं तो दूसरी जगह हम लोग यहाँ पे जीरा की बात कर रहे हैं, मस्टर्ड सीड, यानी कि जितने भी बीज है आपका अलग अलग तरीके का है, और इसमें आपका सोया ऑयल है, सोयाबीन है, तो डाइवर्सिफिकेशन आपको देखने को मिल रहा है। तो ये इंश्योर करना है, एक तो फोर्टी परसेंट टोटल वेट का होना चाहिए, साथ ही साथ डाइवर्सिफिकेशन होनी चाहिए। इससे क्या होगा ना कि कमोडिटी रिस्क का जो यहाँ पे आप देखो कि कमोडिटी रिस्क उनका देखने को मिलता है, जितने भी पार्टिसिपेंट हैं हेजिंग में तो उनके कमोडिटी रिस्क है, तो ये फैसिलिटेट हो पाएगा कि वो यहाँ पे प्रोडक्ट को जो है उसके प्राइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप देखो कि बेटर तरीके से रखा जाएगा। साथ ही ये बेस्ट है कि रिवाइज्ड गाइडलाइन जो भी यहाँ पे आपका सेबी के द्वारा जो एक फिर से रिवाइज करके गाइडलाइन लाया गया उसके ऊपर ये बेस्ट है। और N C D E X की बात करें तो यहाँ पे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के साथ ये पार्टनर किया गया, जो कि लीडिंग इंडेक्स सर्विस प्रोवाइडर है, और वो यहाँ पे रियल टाइम यहाँ पे एग्रीडेक्स वैल्यू की को मेंटेन करेंगे, यानी कि जितनी भी कमोडिटीज़ यहाँ पे इंटर की जाएगी, जो भी डेटा इंटर की जाएगी उसको रियल टाइम में मेंटेन किया जाएगा। तो ये भी ध्यान रखना, यहाँ पे आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के साथ इसको पार्टनरशिप किया गया।
तो ईच एंड एवरी पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं कि national commodity and derivative exchange है क्या। तो ये एक देखो कि आपका कंट्री का लीडिंग एग्रीकल्चर कमोडिटी एक्सचेंज है, जिसमें कि सर्विस ऑफर किया जाता है। जितने भी इंटायर वैल्यू चेन है ना हमारे एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ का, यानी कि खेती से होने वाले जितने भी कमोडिटीज़ है उनकी जो भी वैल्यू चेन है जिसमें कि व्यापार किया जाता है, तो हमारी ये कंट्री की लीडिंग एग्रीकल्चर कमोडिटी एक्सचेंज है। यहाँ पे क्या है ना कि wide range of benchmark product है, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे बेंचमार्क रखा गया है प्रोडक्ट का, और वो भी उसके प्राइस के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप देखो कि बायर और सेलर्स एक जगह आते हैं, वो भी इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के थ्रू। It means कि ऑनलाइन यहाँ पे ट्रेडिंग होता है और यहाँ पे बायर्स यानी खरीदने वाले भी लोग आते हैं, बेचने वाले भी लोग भी इस प्लेटफॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे ये कंट्री का पहला एग्रीकल्चर फ्यूचर्स है। तो फ्यूचर क्या होता है इसके बारे में समझिए। एक्चुअली फ्यूचर्स आपको देखने को मिलेगा कि एक डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट का टाइप है, यानी कि डेरिवेटिव कहने का मतलब है कि एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें आप देखो कि वैल्यू जो है ना वो एक या दूसरे एसेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिया जाता है, जो यहाँ पे कमोडिटीज़ हो सकते हैं या फिर बहुत ही कीमती जो है मेटल हो सकते हैं या कोई करेंसी हो सकता है, बॉन्ड हो सकता है, स्टॉक हो सकता है, स्टॉक इंसाइसेस हो सकती है, तो कुछ भी यहाँ पे हो सकता है। तो उसके बेसिस पे आप देखो कि एक या ज़्यादा जो है यहाँ पे आपका वैल्यू जो है वो इससे आपका डिराइव्ड होगा। कॉमन एग्जाम्पल अगर आप डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट का देखो तो कुछ यहाँ पे फ्यूचर्स तो आप देख ही लिए हो, फॉरवर्ड भी है, ऑप्शन भी है, स्वैप भी है। स्वैप मीन्स एक्सचेंज कर लेना। तो इस तरीके का जो है ये कॉमन डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट है। फ्यूचर में मेनली क्या होता है ना कि एक तरीके का एग्रीमेंट होता है, यानी कि किसी भी स्पेसिफाइड जो क्वांटिटी है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का या कोई फिजिकल कमोडिटी है, यानी कि ये सारे एग्रीकल्चर कमोडिटी आप देख रहे हो, तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक आपका यहाँ पे क्वांटिटी रहेगा जिसके ऊपर एग्रीमेंट किया जाएगा कि उसका कितना, उसको कितना खरीदना है, उसको कितना बेचना है। ये फ्यूचर में आपका डेफिनेटली देखने को मिलेगा। और एक फ्यूचर मंथ डिज़ाइन किया जाता है, एक future month at price agreed upon upon by a buyer and seller. तो ये आपका आने वाले जो मंथ होता है ना उसके लिए यहाँ पे आपका जो है डेजिग्नेट किया जाता है। It means कि फ्यूचर मतलब आप समझ रहे हो कि आगे आने वाले जो मंथ है उसमें यहाँ पे डिसाइड किया जाएगा कि कितने स्पेसिफाइड क्वांटिटी ऑफ जो कमोडिटीज़ है उसको परचेज करना है और सेल करना है। तो I hope कि ये आप समझ चुके होंगे कि फ्यूचर क्या है, ये डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। फ्यूचर में, फ्यूचर आने वाले जो मंथ है ना उसमें यहाँ पे आपका एग्रीमेंट किया जाता है कि कितना जो है स्पेसिफाइड कमोडिटीज़ जो एग्रीकल्चर का है उसको यहाँ पे सेल और परचेज किया जाएगा, ठीक है। एन सी डी ई एक्स के बारे में भी आप समझ गए। अब ये कंट्री का पहला है ऐसा, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट आते हैं, ये है B S E E agriculture market limited, ठीक है। तो इसके बारे में समझिए। B S E it means कि अभी हम लोग एन एस ई देखें जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, उसी तरीके से बी एस ई होता है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज होता है। उसके द्वारा आप देखो कि इलेक्ट्रॉनिक स्पॉट प्लेटफॉर्म जो है ये लॉन्च किया गया है एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ के लिए। अब यहाँ पे अगेन जो है बी एस ई के लिए, बी एस ई की तरफ से यहाँ पे लॉन्च किया गया है, तो इसको क्या नाम दिया गया, B S E E agriculture market limited. तो ये आपका देखोगे तो इस स्पॉट जो प्लेटफॉर्म है उसके थ्रू, तो ये स्पॉट प्लेटफॉर्म क्या होता है, स्पॉट मार्केट क्या होता है ये समझिए। एक स्पॉट मार्केट होता है जहाँ पे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो है वो एक्सचेंज किया जाता है इमीडिएट डिलीवरी के साथ। जैसे कि आप देखो कि कमोडिटीज़ दे दिया जाया गया, करेंसी दे दिया गया, सिक्योरिटीज़ दे दिया गया, तो एक तरीके का मार्केट है ना कि जहाँ पे आप अपनी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, जहाँ पे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट आप लेकर जाओगे तो वहाँ से आपको सामान के साथ जो है ना उसको एक्सचेंज कर दिया जाएगा, तुरंत ही एक्सचेंज कर दिया जाएगा। स्पॉट कमोडिटी की बात करें तो यहाँ पे कमोडिटी वो होते हैं जिनको यहाँ पे एक इंटेंशन के साथ बेचा जाता है, यानी कि यहाँ पे आप बायर्स को जो है ना एकदम सही दाम पे जो है उसको तुरंत ही उसको बेच दिया जाता है। इस तरीके का एक यहाँ पे आप देखो कि स्पॉट कमोडिटी ये होता है, या तो आज के डेट में बेचा जाएगा, प्रेजेंटली बेचा जाएगा, या तो कुछ दिन में आने वाले जो है वो कुछ दिन में बेच दिया जाएगा। तो स्पॉट मतलब आप जानते हो तुरंत, स्पॉट डेट आप सुने हो कि तुरंत डेथ हो जाता है, तो उसी तरीके से स्पॉट मार्केट है कि काम एकदम तुरंत होता है, ठीक है। इस तरीके से याद रखिए। ये जो प्लेटफॉर्म है ये कैसे फंक्शन करेगा, ये हमारे पूरे नेशनल लेवल पे फंक्शन करेगा, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड होगा, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन यहाँ पे इंक्लूड होंगे, इलेक्ट्रॉनिक होगा, ऑनलाइन यहाँ पे काम होगा, transparent commodity spot trading platform होगा। अब ऑनलाइन है ये प्लेटफॉर्म है तो ऑब्वियस है कि यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी तो ऑब्वियस यहाँ पे मेंटेन होगा। तो ये सारी चीज़ें याद रखनी है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर की विजन्स जो है ना वो यहाँ इसी के साथ इसको बनाया गया है कि एक सिंगल मार्केट बनाना है। तो सिंगल मार्केट जितने भी एग्रीकल्चर Commodities:Economy है उसको बनाने के लिए यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जी के जो हमारी मोदी जी हैं उनके विजन्स के साथ यहाँ पे लाया गया है। यहाँ पे क्या है कि स्पॉट Agricultural Commodities:Economy transaction जो है वो यहाँ पे फैसिलिटेट किया जाएगा, और साथ ही साथ आप देखो कि जो यहाँ पे रिस्क फ्री और हैजल फ्री परचेज होगा, यानी कि किसी भी तरीके की रिस्क नहीं है, किसी भी तरीके का हैजल नहीं है, रिस्क फ्री और हैजल फ्री यहाँ पे परचेज और सेल होगा बहुत सारे एग्रीकल्चर Commodities:Economy का। वहीं अगर हम लोग बीम के साथ देखें तो फार्मर अगर एक स्टेट में है ना तो वो क्या है कि इस मार्केट के थ्रू दूसरे स्टेट में भी अपने Commodities:Economy को बेच पाएंगे, या फिर दूसरे स्टेट में भी अपने Commodities:Economy को अपने क्या अपने Commodities:Economy को बेच पाएंगे। दूसरे Commodities:Economy को अगर उनको खरीदना होगा तो वो खरीद भी सकते हैं कि नहीं, एक तरीके का बिजनेस स्टार्ट हो गया। तो ये भी आप याद रख सकते हो। इससे क्या होगा कि सिर्फ फार्मर्स को ही हेल्प नहीं होगा, फार्मर्स कलेक्टर्स को भी, कलेक्टिव्स को भी हेल्प हो पाएगा कि वो यहाँ पे बेस्ट प्राइस होगा। यानी कि आप देखो कि कोई भी तरीके का आप प्रोडक्ट खरीदने जाते हो फ्लिपकार्ट में, तो अगर आप कोई भी ड्रेस खरीदते हो तो उसमें भी आप देखते हो कि दो तीन तरीके का प्राइस आपको सेम ड्रेस में देखने को मिलेगा। तो जो बेस्ट प्राइस आपको देखने को मिलता है जिसमें डिलीवरी चार्ज नहीं हो, जो कि आपको कम समय में पहुँचा दे और सस्ते दे, तो वो सारे ऑप्शंस आप अपने अकॉर्डिंग जो है चूज़ करते हो। तो वही चीज़ें यहाँ पर भी है कि फार्मर्स को देखने को मिलेगा कि कौन बेटर रिटर्न यहाँ पर दे रहा है, फार्मर्स को कहाँ से ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है ना, ये चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो काफ़ी बेटर है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना है। एक सेकेंड, ये आपका बीएसई के थ्रू यहाँ पे आपका स्पॉट मार्केट लाया गया है। तो एनएसई बीएसई दोनों देख लिए। अब यहाँ पे आते हैं brand and logo for cotton. It is very important क्योंकि आपको पता है कि कॉटन एक फेवरेट CommoditiesEconomy है, ठीक है। तो UPSC का ये फेवरेट टॉपिक हो जाता है। तो इसके लिए आप देखिए कि एक ब्रांडिंग और लोगो यहाँ पे लाया गया है कॉटन के लिए। तो इंडिया का जो प्रीमियम कॉटन है उसको हम लोग कस्तूरी कॉटन कहते हैं, जो कि वर्ल्ड का कॉटन ट्रेड है। कस्तूरी कॉटन ब्रांड जो है वो आप देखो कि एक वाइटनेस यानी कि कॉटन वाइट वाइट होते हैं, इसमें एक चमक, चमकदार होते हैं, ब्राइटनेस है, सॉफ्टनेस है, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही प्योर है, लस्टर है, यूनिकनेस है और हमारे यहाँ का है यानी कि इंडियननेस है, ठीक है। <laughs> तो हमारा एकदम भारतीय ये कॉटन है, तो इस तरीके से याद रखना है। इंडिया में देखो कि कल्टिवेटेड कॉटन का चारों स्पीसीज़ को ग्रो किया जाता है। चार तरीके के कॉटन होते हैं और चारों को हमारे यहाँ ग्रो किया जाता है। अब ये नाम आप देख सकते हो, एक तो एशियन कॉटन है, इजिप्टियन कॉटन है, अमेरिकन अपलैंड कॉटन है और साथ ही साथ क्या है ये, ये आपका गॉसिपियम कॉटन है। तो ये चार तरीके का कॉटन है, याद रखिएगा। कॉटन किस तरीके का क्रॉप है, तो ये खरीफ क्रॉप में आता है और ये हम लोग ब्लैक कॉटन सॉइल में यहाँ पे हम लोग जो है इसको ग्रो करते हैं। तो ये भी याद रखना है कि ब्लैक कॉटन सॉइल में जहाँ पे ज़्यादा वाटर रिटेंशन कैपेसिटी हो, यानी कि यहाँ पे पानी जो है आपका अवेलेबल हो लेकिन वो लंबे समय तक जो है ना सॉइल पानी को पकड़ के रखे। और ये डेक्कन प्लेटू में देखने को मिलता है। ब्लैक सॉइल आपका पाया कहाँ जाता है, डेक्कन प्लेटू वाला एरिया में। तो यहाँ पे आपका कॉटन जो है वो आपका कल्टीवेट किया जाता है। एनुअल टेम्परेचर की कितनी ज़रूरत है, तो 20 टू 28 डिग्री सेल्सियस और रेनफॉल कितना, तो 55 टू 110 सेंटीमीटर, ठीक है। ये आइडियल इनका फेवरेबल कंडीशन है कि कितना टेम्परेचर और कितना रेनफॉल की ज़रूरत है। यहाँ पे आप देखो कि 180 फ्रॉस्ट फ्री डेज़ की ज़रूरत होती है। It means कि आप देखो कि फ्रॉस्ट जो डेज़ होता है जिसमें कि आप देखो कि स्नोफॉल होता है या फिर आपके बारिश होते हैं जिसमें कि आपका ओला वगैरह आपको देखने को मिलेगा, तो वो सारी चीज़ों से फ्री जो है पूरे छः महीने चाहिए होते हैं, ठीक है। इंडिया आप देखो सेकंड लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसर है, यानी कि हम लोग पूरे वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और पूरे वर्ल्ड के कॉटन का 23% प्रोड्यूस प्रोडक्शन जो कॉटन का होता है वो इंडिया में होता है और लार्जेस्ट कंज्यूमर है। सेकंड लार्जेस्ट तो प्रोड्यूसर है लेकिन हम लोग लार्जेस्ट कंज्यूमर है, सबसे ज़्यादा कंज्यूम भी हम ही लोग करते हैं। इंडिया में आप देखो तो 51% जो total organic cotton cotton production है वो इंडिया में होता है और साथ ही साथ यहाँ पे 6 मिलियन कॉटन फार्मर्स को लाइवलीहुड भी देता है। It means कि कॉटन हमारे यहाँ इतने बड़े पैमाने पे कल्टीवेट किया जाता है, इसको हम लोग जो है एक्सपोर्ट भी करते हैं, तो इससे हमारे यहाँ के जो 6 मिलियन किसान है ना उनको फ़ायदा होता है और उनकी दिनचर्या और उनका जो जीवन व्यतीत होता है यहाँ पे 6 मिलियन फार्मर्स है जो कि इस तरीके के कॉटन कल्टिवेशन में इंक्लूड है। कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है हमारे यहाँ एक अलग से बॉडी बनाई गई है और उनके द्वारा एक मोबाइल ऐप यहाँ पे डेवलप किया गया है जिसको कॉटन एलाई कहा जा रहा है। कॉटन एलाई में क्या है कि हमारे यहाँ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाएगा कि कॉटन के लिए कैसा वेदर कंडीशन चाहिए, क्रॉप सिचुएशन कैसा है और बेस्ट फार्म प्रैक्टिसेस क्या है, कैसी कैसी हम लोग मेथड अपना सकते हैं जिससे कि ज़्यादा हमारी हाई यील्ड कॉटन प्रोडक्शन हो सके। ये जो बॉडी है हमारा कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, तो इसको ध्यान रखिएगा कि ये मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अंदर ये काम करते हैं।
ये पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, पीएसयू है, और मेजर रोल इनका है कि यहाँ पे प्राइस सपोर्ट ऑपरेशन, कॉटन का कितना प्राइस होना चाहिए मार्केट में, उसको सपोर्ट करने के लिए इस तरीके की जो है बॉडी को बनाया गया है, ठीक है। अब इंडिया में आप देख सकते हो कि टॉप टेन प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन कौन से हैं, तो 2017-18 के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो कॉटन प्रोडक्शन हुआ था वो गुजरात में हुआ था। सेकेंड नंबर पर अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो महाराष्ट्र है, थर्ड नंबर पर तेलंगाना है, और उसके अलावा ये तो फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको याद रखना है, गुजरात महाराष्ट्र तेलंगाना, गुजरात महाराष्ट्र तेलंगाना। उसके अलावा टोटल टेन कंट्रीज आप, टेन स्टेट आप देख सकते हो। देखो ये डेक्कन प्लेटू वाला एरिया है, तो इसमें आपका मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक वाला रीजन आ जाता है। लेकिन इसके अलावा भी कॉटन का प्रोडक्शन होता है जो कि पंजाब हरियाणा में तो होता ही है, राजस्थान में भी है, और नीचे हमारे साउथ में जो है ना पूरी तरीके से होता है, चाहे वो कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल हो, आंध्र प्रदेश हो। केरल में तो इतना नहीं देखने को मिल रहा है, बट हाँ यहाँ पे टॉप टेन कौन कौन सा है, केरल नहीं है यहाँ पे, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, ठीक है। तो इतना आप लोग को ध्यान रखना। टॉप थ्री कौन सा है, गुजरात, महाराष्ट्र और तेलंगाना। तो इस तरीके से याद रखिएगा, ना जाने क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकेगा। अब आते हैं एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट। तो देख लेते हैं कि क्या हिसाब किताब है और क्या बातें की जा रही है हमारे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट करने के लिए। तो आज के डेट में रिसेंटली जो है हाई लेवल एक्सपर्ट ग्रुप बनाया गया है एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट के लिए, और वो भी फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा ये सेटअप किया गया है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन जिनकी यहाँ पे ये पहले फाइनेंस कमीशन है जिनकी एक साल की जो टेन्योर है वो इंक्रीज़ की गई है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, तो ट्वेंटी ट्वेंटी से ये ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स तक रहने वाले हैं। और इनकी जो है आप देखो कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, क्योंकि आर्टिकल 280 में इनका रखा गया है कि प्रेसिडेंट को हर पाँच साल में एक कॉन्स्टिट्यूशन फाइनेंस कमीशन इस्टेब्लिश करनी है। और साथ ही साथ फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के चेयरपर्सन कौन है, तो डॉक्टर एन के सिंह। डॉक्टर है कि नहीं है, अब मैं कंफ्यूज हो रही हूँ, मिस्टर एन के सिंह। ओके, इंडिया की स्टेटस देख लेते हैं कि हम लोग कैसे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट करते हैं। तो 2018 में बताया जा रहा है कि इंडिया जो था वो सेकंड लार्जेस्ट एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर था पूरे वर्ल्ड में, और लार्जेस्ट एरेबल लैंड भी है हमारे यहाँ पे, तो सेकंड लार्जेस्ट एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर है। 2019 में यही आप देखो कि इंडिया के द्वारा 7% जो टोटल इंडियन एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हुआ था उसका हम लोग एक्सपोर्ट किए थे, 7% तक एक्सपोर्ट किए थे। इंडिया की रैंक अगर आप देखोगे तो वर्ल्ड में 13 नंबर पे है एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में, और लीडिंग प्रोड्यूसर हम लोग हैं मिल्क में, बनाना में और मैंगोज़ में, लेकिन थर्टीन्थ हम लोग हैं एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में, ठीक है। लीडिंग किसके किस में, यानी कि फर्स्ट नंबर पे हम लोग किस पे आते हैं, तो मिल्क के प्रोडक्शन में आते हैं, बनाना के प्रोडक्शन में आते हैं और मैंगो के प्रोडक्शन में आते हैं, ठीक है। अभी आप लोग देखो कि हम लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रोडक्शन करते हैं। अब देखिए एक मेन डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा ना कि जितना हम लोग प्रोडक्शन करते हैं ना उस हिसाब से हम लोग एक्सपोर्ट नहीं करते हैं। तो उसका मेन कारण क्या है कि हम लोग इतना लार्ज नंबर पे प्रोडक्शन करते हैं बट उतना हम लोग एक्सपोर्ट नहीं कर पाते। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे यहाँ की जनसंख्या। आप लोग जानते हैं सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है हम लोग, और हमारे यहाँ के लोगों के लिए भी उतने ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जितना प्रोडक्शन हो रहा है उनकी भी पेट भर पाए। तो उनकी पेट भरने के कारण हमारी डोमेस्टिक कंजप्शन इतना ज़्यादा है ना कि हम लोग उस हिसाब से आप देखो तो हम लोग एक्सपोर्ट नहीं कर पाते हैं। अगर थर्टीन से एटीन के बीच में देखें तो ग्रोथ जो है वो थोड़ा कम हो चुका है, एक्सपोर्ट भी कम हो गया है। अगर यहाँ पे सी ए जी आर का टोटल अगर हम लोग देखें तो सिर्फ टेन परसेंट है, क्योंकि ग्लोबल प्रोसेस कम हो चुका है और बैक टू बैक ड्रॉट देखने को मिला था तीन साल, यानी कि सूखा आ गया था दो हज़ार चौदह, पंद्रह, सोलह, जिसके कारण हमारा जो एक्सपोर्ट है वो यहाँ पे कम हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देखो जो हम लोग का एक्सपोर्ट कम हुआ है वो सी ए जी आर का टेन परसेंट कम हुआ है, यानी कि कंपाउंड एनुअल ग्रॉस रेट है ये, यानी कि एक साल में या फिर स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में कितना इन्वेस्टमेंट किए है और कितना उससे हम लोग अर्न कर पाए हैं, इस चीज़ को यहाँ पे देखा जाता है। इंडिया का एक्सपोर्ट आप देखोगे तो सेवेंटी परसेंट तक इसकी जो कमोडिटीज़ और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है वो हम लोग नियर बाई ज्योग्राफी में ही हम लोग इसको एक्सपोर्ट करते हैं। जैसे मिडिल ईस्ट में कर लिए, अफ्रीका में भेज दिए, कुछ एशिया अफ्रीका एशिया पैसिफिक में हम लोग यहाँ पे एक्सपोर्ट कर लिए। ओनली एक्सपोर्टिंग थर्टी परसेंट जो यूरोप में जाता है, यानी जो दूर के कंट्री है उसमें थर्टी परसेंट ही जाता है और अमेरिका में जाता है, जो कि बहुत ही कम यहाँ पे एग्री मार्केट डाइवर्सिफिकेशन देखने को मिल रहा है। तो हमारा ज़्यादा से ज़्यादा जो हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं वो अगल बगल वाले देशों में करते हैं। टू थाउजेंड एटीन में इंडिया के द्वारा एक एग्री एक्सपोर्ट पॉलिसी लाया गया था, जिसने जिसमें कि मेनली यहाँ पे था कि कैसे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड प्रोडक्शन करना है, इसके ऊपर फोकस करना है, एक्सपोर्ट को ज़्यादा बढ़ावा देना है, इससे बेटर जो है फार्मर्स को रियलाइजेशन होगा, यानी कि बेटर जो है यहाँ पे फार्मर्स को प्रॉफिट होगा। तो उस तरीके से यहाँ पे पॉलिसी लाई गई थी। अब ये पॉलिसी में और क्या बातें हैं इसको देख लेते हैं। ये डिपार्टमेंट कौन सी डिपार्टमेंट है जिसको इम्प्लीमेंट करने का यहाँ पे पूरा अधिकार मिला था, तो ये डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स है जो कि काम करते हैं ministry of commerce and industry के तहत। इनका एम था कि जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट है उसको डबल करना है। अब कितना करना है तो thirty plus billion US dollar का करना है, जो कि टू थाउजेंड एटीन में था। और ये करना कितना है तो sixty plus billion dollar US dollar का यहाँ पे करना है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक। तो ये याद रखना है कि जस्ट डबल यहाँ पे हमारा जो एक्सपोर्ट है उसको बढ़ाना है। आज की डेट में कितना है, टू थाउजेंड एटीन में कितना था तो थर्टी प्लस बिलियन डॉलर था, अब इसको सिक्सटी प्लस बिलियन डॉलर करना है। ठीक है, अब यहाँ पे ट्राई किया जा रहा है कि कैसे हम लोग अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को आ, अपनी जो इंडिजिनस, ऑर्गेनिक, इथनिक, ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करें। साथ ही यहाँ पे ट्राई भी किया जाता है कि इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म हो जिससे कि हम लोग अच्छा खासा मार्केट एक्सेस को परस्यू कर पाए। कुछ बैरियर देखने को मिलता है, कई कंट्रीज़ में हाई टैरिफ रेट होते हैं, तो कुछ भी तरीके के बैरियर्स को हम लोग टैकल करें, साथ ही डील करें सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी इशूज़ को लेकर। सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी मेजर्स का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जो ह्यूमन राइट हो गया, एनिमल राइट हो गया, प्लांट लाइफ है और हेल्थ है, इनको प्रोटेक्ट करने का जो अधिकार है वो यहाँ पे देखना है। साथ ही साथ जो अननेसेसरी बैरियर्स देखने को मिलता है व्यापार करने में तो उसको भी अवॉइड करना है। तो ये दो चीज़ें हैं जो कि सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी मेजर्स में रखा जा रहा है, तो इसको भी देखने की कोशिश की जा रही है। साथ ही साथ यहाँ पे दोनों है, यानी कि स्ट्रैटेजिक और ऑपरेशनल एलिमेंट दोनों है। स्ट्रैटेजिक एलिमेंट कहने का मतलब है कि इसमें जनरल और जो कमोडिटी स्पेसिफिक मेजर्स है उसको भी इंक्लूड किया गया कि जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर हो, लॉजिस्टिक का जो जो भी प्रावधान है वो बेटर तरीके से हो, स्टेट गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट हो, बहुत सारे मिनिस्टर्स जो है वो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स में इन्वॉल्वमेंट हो, तो हर एक लोग जो है यहाँ पर आकर डिफरेंट स्टेक होल्डर्स की कोऑपरेशन की ज़रूरत है।
साथ ही साथ ऑपरेशनल एलिमेंट है कि बेटर तरीके से यहाँ पे मार्केटिंग हो, प्रमोशन हो, यानी कि ब्रांड इंडिया हो, जो हम लोग make in made in China ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, तो एक्चुअली हमारे कंट्री की ब्रांड को जो है हम लोग बाहर दूसरे कंट्रीज़ में भेज सकें, स्ट्रॉन्ग क्वालिटी रिजिम जो है उसको इस्टेब्लिश कर सके, एग्री स्टार्टअप फंड जो है इसको क्रिएट कर सके। तो ये कुछ हमारा यहाँ पे मोटो है जिसको कि हम लोग यहाँ पे आगे चल के बेटर तरीके से ऑपरेशनल में ला सकेंगे। तो ये सारी चीज़ है जो कि हम लोग की इस पॉलिसी के तहत है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉलिसी है क्योंकि कैसे हम लोग अपने Agricultural CommoditiesExport को बढ़ा सकते हैं वो यहाँ पे बेटर आइडिया दिया गया है। सो अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में जो कि है राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फोरम। तो हमारे यहाँ आपको पता है राइस की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होती है। अब अलग से एक यहाँ पे फोरम बनाया गया है जिससे कि राइस के एक्सपोर्ट को बढ़ावा दे सके। अब देखिए गवर्नमेंट के द्वारा इसको सेटअप किया गया है इस फोरम को, और किसके अंडर में, तो अपेडा के अंदर में। अपेडा क्या है, तो ये है agriculture and processed food export promotion development authority. It means कि हमारे यहाँ जो भी यहाँ पे क्रॉप की प्रोडक्शन होती है तो उसको जो एक्सपोर्ट करना होता है, तो एक्सपोर्ट करने के लिए जो आपका प्रमोशन करनी होती है, तो एक अलग से अथॉरिटी है जो कि देखती है कि हमारे यहाँ से कितने क्रॉप को एक्सपोर्ट किया जा रहा है, उसकी क्या यहाँ पे डिमांड है, सारी चीज़ों को वो मैनेज करते हैं। तो ये अथॉरिटी है जिसको हम लोग अपेडा कहते हैं, ठीक है। अब आइए पहले अपेडा के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं क्योंकि अथॉरिटी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है, उसके बारे में आप समझोगे तो फिर चीज़ें प्रोसेस को समझने में आसानी होगी। तो अपेडा की बात करें तो इसको कानून के तहत यहाँ पे लाया गया है जो कि है agriculture and processed food products export development authority act 1985। तो 1985 का ये कानून है जो कि बना है। काम कौन से मिनिस्ट्री के अंदर करता है, तो ministry of commerce and industry है जिसके अंडर में ये काम होता है। एक्चुअली इनका यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक्सपोर्ट प्रमोशन करना और प्रोडक्ट के डेवलपमेंट को ध्यान में रखना। तो जितने भी प्रोडक्ट्स का डेवलपमेंट होता है उसको यहाँ पे देखना, जैसे फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल हो गए, मीट हो गई, पोल्ट्री है, डेयरी प्रोडक्ट है, फ्लोरिकल्चर है, अल्कोहलिक है, नॉन अल्कोहलिक जितने भी बेवरेजेस है, तो ये सारे आइटम्स हैं जिसके बेसिस पे यहाँ पे ये काम करते हैं, एक्सपोर्ट प्रमोट करते हैं और प्रोडक्ट्स को डेवलप करते हैं। अगर हम लोग देखें यहाँ पे अपेडा के अंदर, तो ये जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम है, तो यहाँ पे क्या है कि अपेडा जो है फिनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड करते हैं। It means कि पैसे के रूप में यहाँ पे मदद भी किया जाता है जितने भी रजिस्टर्ड एक्सपोर्टर्स होते हैं, वो भी सब कंपोनेंट ऑफ the scheme के अंदर, जैसे मार्केट डेवलपमेंट करना है या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करनी है या फिर क्वालिटी डेवलपमेंट करना है, ट्रांसपोर्ट असिस्टेंस करनी है, तो ये सारी चीज़ों के अंदर जो है यहाँ पे फिनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया जाता है अपेडा के द्वारा, ठीक है। अपेडा में आप देखोगे तो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो शुगर का जो इंपोर्ट किया जाता है ना दूसरे कंट्री से, तो उसको भी ये मॉनिटर करते हैं। So this is very important ये स्टेटमेंट है कि यहाँ पे इसको भी देखा जाता है कि जो भी शुगर हम लोग इंपोर्ट करते हैं उसको भी यहाँ पे मॉनिटर किया जाता है अपेडा के द्वारा। तो अपेडा के बारे में ये पूरी फुल इन्फॉर्मेशन है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन से तो क्वेश्चंस आते हैं UPSC प्रीलिम्स में, क्या पता इस बार इससे पूछ लिया जाए। अब हम लोग आते हैं यहाँ पे राइस एक्सपोर्ट जो प्रमोशन फोरम है उसके बारे में समझिए। वन सेकेंड, एक्चुअली यहाँ पे सबसे पहले ये देखा जा रहा है कि कितना इंटायर प्रोडक्शन होता है और हमारे यहाँ जो है राइस का एक्सपोर्ट करने का सप्लाई चेन कैसा है। It means कि कौन कौन से ऐसे स्टेट है जो कि इन्वॉल्व है यहाँ पे राइस के प्रोडक्शन में और कैसे कैसे यहाँ पे जो है एक्सपोर्ट करना होता है। यहाँ पे आप देखो कि एक्चुअली ये फोरम का काम क्या होगा कि ये मॉनिटर करेंगे, देखेंगे यहाँ पे कि किस तरीके से राइस का प्रोडक्शन हो रहा है और उसको कितना एक्सपोर्ट करना है और साथ ही इसको एक्सपोर्ट करने के लिए, इसको बढ़ावा देने के लिए कौन कौन से पॉलिसी मेजर्स की ज़रूरत है, इसके लिए नेसेसरी जो यहाँ पे रिकमेंडेशन होगा वो भी यहाँ पे इनके द्वारा दिया जाएगा। साथ ही जितने भी राइस प्रोड्यूसर होंगे, एक्सपोर्टर होंगे या फिर कोई यहाँ पे रिलेटिव रेलिवेंट स्टेक होल्डर्स होंगे, उन सब के साथ ये टच में रहेंगे ये फोरम। और साथ ही साथ अगर कोई प्रॉब्लम भी है, जैसे कि राइस प्रोडक्शन में अगर कोई भी तरीके का प्रॉब्लम है, कोई फैसिलिटेट फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है, कोई सपोर्ट की ज़रूरत है, तो वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे इस फोरम के द्वारा भी प्रोवाइड की जाएगी। एक काइंड ऑफ आप कह सकते हो कि जो भी प्रॉब्लम यहाँ पे सुना जाएगा उसकी सोल्यूशन भी यहाँ पे इस फोरम के द्वारा बताई जाएगी। अब यहाँ पे जो रिप्रेजेंटेटिव है वो आपको कुछ राइस इंडस्ट्री से देखने को मिलेंगे, कुछ एक्सपोर्टर्स है, कुछ यहाँ पे अपेडा के ही ऑफिशियल्स होते हैं, कोई यहाँ पे कॉमर्स मिनिस्ट्री है, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है, तो बहुत सारे यहाँ पे आपको जो है मिनिस्टर्स देखने को मिल रहे हैं कि सब यहाँ पे इंक्लूड है और ये सब मिलकर इस फोरम में काम करेंगे। फोरम क्या होता है? फोरम एक बड़ा प्लेटफॉर्म होता है जिसमें आपकी दो से ज़्यादा यहाँ पे आपको जो है मिनिस्टर्स देखने को मिलेंगे, स्टेक होल्डर्स देखने को मिलेंगे, तो उस तरीके का एक फोरम बनाया जाता है। अब बात यहाँ आती है कि हमारे कंट्री में कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ पे राइस प्रोडक्शन होती है, तो it is West Bengal, UP, Haryana और पंजाब। ये चार स्टेट है और भी बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पे राइस का प्रोडक्शन होता है, बट ये चार यहाँ पे मेजोरिटी है, तो इसको ध्यान में रखना है। अब आते हैं हम लोग इंडिया में, देखते हैं कि क्या हालचाल है हमारे राइस प्रोडक्शन का। तो इंडिया में आप देखो कि हम लोग सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है राइस के, पूरे वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट है और लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है राइस में after shipment of the non basmati. Non basmati largest exporter तो था राइस का, लेकिन 2011 में नॉन बासमती की शिपमेंट भी अलाउ कर दी गई थी, तो इसलिए ध्यान रखिएगा कि अभी हम लोग सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है राइस के और लार्जेस्ट एक्सपोर्टर थे। जब से ये आपका नॉन बासमती नहीं था तब से हम लोग लार्जेस्ट थे, ठीक है। तो नॉन बासमती को भी यहाँ पे अलाउ कर दिया गया। मेजर जो राइस का शेयर कल्टीवेट होता है ना वो खरीफ सीज़न में होता है। तो देखिए सीजन्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, जो भी क्रॉप के बारे में आप पढ़ो उसको आप कैटेगराइज कर लो कि किस सीज़न में वो आपका मेनली आपको खरीफ और रबी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रखो। और स्मॉलर शेयर ऑफ राइस जो है वो रबी में भी देखने को मिलेगा। और देखिए राइस एक ऐसी क्रॉप है ना जो साल भर चलते रहती है, रबी में भी होती है और खरीफ में भी होती है, लेकिन हाँ मेजर जो पोर्शन होता है वो खरीफ में होता है, स्मॉल पोर्शन आपको रबी में देखने को मिलेगा। इंडिया का जो राइस प्रोडक्शन है वो 96 मिलियन टन तक देखने को मिला था 2010-11 में, और वही 2019-20 में देखें 10 साल में ये कितना हो चुका है, तो 117 मिलियन टन्स तक ये बढ़ चुका है। तो एज़ पर द ये सेकंड एडवांस एस्टिमेट के द्वारा बताया जा रहा है। तो 22% हमारा जो आज के डेट में आप देखोगे तो राइस की प्रोडक्शन बढ़ चुकी है। तो इसलिए आप देखते हो कि राइस की प्रोडक्शन में पानी की बहुत ज़्यादा खपत होती है, तो ग्राउंड वाटर का जो एक्सट्रैक्शन है वो बहुत ज़्यादा किया जाता है राइस के प्रोडक्शन में। इसीलिए आप लोग देखो कि राइस के प्रोडक्शन में मीथेन इमिशन भी बहुत ज़्यादा होता है। तो कहीं ना कहीं इसका ऑल्टरनेटिव करने की बात की जा रही है कि हम लोग को राइस के प्रोडक्शन को इतना एक जगह बढ़ा तो रहे, लेकिन दूसरी दूसरी जगह आप देखोगे कि इसके साथ साथ टेंशन भी बढ़ा रहे हैं, हमारी इमिशन भी बढ़ते जा रही है, हमारा ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन भी बढ़ते जा रहा है। तो सारी पॉइंट्स हम लोग ऑलरेडी पहले भी देखे थे इन्वायरमेंट वगैरह में, तो इसी को मैं एक साथ करके यहाँ पे आपको बता रही हूँ। तो this is all about rice export के बारे में। अब हम लोग फिशरीज सेक्टर के बारे में आते हैं। आज के डेट में आपको पता है कि PM Modi, PM Modi prime minister PM यहाँ पे मत्स्य योजना भी आया है, तो इसलिए ये फिशरी सेक्टर अब हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिशरीज जो है वो इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ फूड भी है, न्यूट्रिशन भी है, एम्प्लॉयमेंट भी है और इनकम भी है हमारे इंडिया में, इसलिए बहुत महत्व देखने को मिलता है फिशरी सेक्टर में। ये जो सेक्टर है ना, इसमें आप देखो कि 16 मिलियन जो फिशर्स है, जो मछली पकड़ते हैं, उनकी लाइवलीहुड इससे प्रोवाइड होती है और फिश फार्मर का भी जो कि प्राइमरी लेवल पे है। साथ ही अगर इस सेक्टर्स में देखो तो 6.6% जो है ये एग्रीकल्चर की जीडीपी का ये कंट्रीब्यूट करता है। एग्रीकल्चर की जीडीपी में आप देखोगे, एग्रीकल्चर जीडीपी में टोटल 18% में से 6.6% जो है वो फिशरी सेक्टर आपको देखने को मिलेगा। जो यहाँ पे मैरीन एक्सपोर्ट है वो 5% होता है टोटल एक्सपोर्ट का इंडिया में, और 19% जो है वो एग्री एक्सपोर्ट होता है। रिसेंट ईयर में अगर हम लोग देखें तो फिश प्रोडक्शन जो इंडिया में है ना, ये रजिस्टर किया गया है on an average annual growth rate जो कि 7% से भी ज़्यादा है। इंडिया आप देखो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फिशरीज सेक्टर में। तो ये आप लोग को हर एक सेक्टर में ये ध्यान रखना है कि हम लोग कितने नंबर पे आते हैं, फर्स्ट नंबर पे आते हैं कि सेकंड नंबर पे आते हैं। दो बेंचेस है फिशरीज सेक्टर की, एक तो आप देखो कि इनलैंड फिशरीज होते हैं और दूसरा मैरीन फिशरीज होता है। इनलैंड फिशरी कहने का मतलब है कि जैसे आप देखते हो कि लैंडलॉक जो स्टेट होते हैं, जो कि चारों ओर से आपके लैंड से घिरे होते हैं, तो उसमें भी कुछ लेक्स है, पॉन्ड्स है, तो वहाँ पे भी मत्स्य पालन का योजना बहुत अच्छे तरीके से चलता है। फिशरीज़ जो है वहाँ से भी पकड़े जाते हैं। एंड आप अमेज्ड होंगे ये जानकर कि हमारे इंडिया में इनलैंड फिशरीज़ बहुत ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू ये मैरीन फिशरीज़। मैरीन फिशरीज़ कहने का मतलब है कि जो कोस्टल एरिया में आप देखते हो कि जो भी आपका जो कोस्टल एरिया जिससे उसकी बाउंड्री ओपन होती है सी में, ओशन में, तो वो उस जगह पे भी फिशरीज़ बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन हमारे कंट्री में इनलैंड फिशरीज़ ज़्यादा होती है। ठीक है, तो ये दो तरीके के फिशरीज़ आपको देखने को मिला। टोटल जो फिश प्रोडक्शन है वो नियरली 65% कंट्रीब्यूशन है जो कि इनलैंड सेक्टर से होता है, और रेस्ट जो बचा वो आपका जो है यहाँ पे मैरीन फिशिंग से होती है। फिशिंग फिशरीज़ जो आप देखो ये स्टेट सब्जेक्ट है। अब ये क्या हो गया स्टेट सब्जेक्ट, तो आप स्केड्यूल 7 में जाओगे जो कि हमारा संविधान का है, तो इसमें तीन लिस्ट होते हैं, एक स्टेट लिस्ट होता है, एक कंकरेंट लिस्ट होता है और एक सेंट्रल लिस्ट होता है।
तो सेंट्रल लिस्ट में जो है पार्लियामेंट का अधिकार है कि वो कानून बनाते हैं, स्टेट लिस्ट में होता है कि स्टेट लेजिस्लेचर का अधिकार है कि वो कानून बनाते हैं। तो फिशरीज़ कहाँ आ गया? स्टेट लिस्ट में आ गया, यानी कि हर राज्य का अपने तरीके से कानून होता है कि वो अपने यहाँ किस तरीके से फिशरीज़ को बढ़ावा देना चाहते हैं और काफ़ी अच्छा खासा स्टेट्स का ये रोल भी प्ले किया जाता है कि फिशरीज़ के गवर्नेंस में। अब यहाँ पे आप देखोगे कि जो इनलैंड फिशरीज़ है ये फुल्ली मैनेज किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। वहीं अगर आप मैरीन फिशरीज़ देखोगे ना तो यहाँ पे शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ जो है सेंट्रल गवर्नमेंट है, कुछ कोस्टल स्टेट या फिर यूनियन गवर्नमेंट के अंदर आता है। तो जैसे आप देखो कि हमारा जो सदर्न पोर्शन है, यहाँ पे आप देखो कि गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, फिर उसके बाद आपको तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है, वेस्ट बंगाल है। तो इतने राज्य है यहाँ पे, नाइन स्टेट्स आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे शेयर किया गया है कि स्टेट राज्य का भी जो है यहाँ पे <laughs> राज्य सरकार का भी यहाँ पे आपका अधिकार है और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी अधिकार है। लेकिन इनलैंड आप इस तरीके से याद रख सकते हो कि उस राज्य के अंदर पूरा वो टेरिटरी आता है, तो इसलिए राज्य सरकार का पूरी तरीके से अधिकार होता है इनलैंड फिशरीज़ में, ठीक है। कोस्टल स्टेट और यूनियन टेरिटरी की बात करें तो ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि कैसे यहाँ पे जो है ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक, यानी कि आप देखो कि ये जो हमारा <laughs> सॉरी ये जो हमारा इस तरीके का सदर्न पोर्शन है, जिसमें आप देखो कि यहाँ पे कोस्टल एरिया ना, तो कोस्टल एरिया से 22 किलोमीटर और दूर तक, जो कि यहाँ पे आपको बे ऑफ बंगाल देखने को मिलेगा, तो इसको हम लोग 12 नॉटिकल माइल्स कहते हैं। तो 12 नॉटिकल माइल्स तक कैसे यहाँ पे मैनेज करना है, डेवलप करना है और फिशरीज़ को रेगुलेट करना है सी वाटर में, ये सब कुछ यहाँ पे आप देखो कोस्टल स्टेट और यूनियन टेरिटरी जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। तो यूनियन या तो कोस्टल स्टेट है या तो यहाँ पे यूनियन टेरिटरी है, तो वो रिस्पॉन्सिबल है। जैसे आपको यहाँ पे दमन एंड दीव देखने को मिलेगा इस वेस्ट साइड में। तो इस तरीके से याद रखना है कि ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक जो है यहाँ पे मैनेज किया जाता है। सेंटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है? सेंटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि जो इकोनॉमिक आपका जोन होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो वाटर होता है ना, वो आपका ट्वेल्व नॉटिकल माइल से भी दूर तक होता है, टू हंड्रेड नॉटिकल माइल्स तक। तो वहाँ पे सेंटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि कैसे फिशरीज़ को डेवलप करें, मैनेज करें, रेगुलेट करें। ऐसे नहीं समझ में आ रहा है ना, आइए हम लोग फिगर के थ्रू मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए, ये हमारा लैंड है, ठीक है। अब लैंड जैसे ये आप जानते हो ये कॉन्टिनेंटल स्लोप है, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ आ जाता है, फिर ओशन स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए जैसे ही आप हमारा समुद्र वाला रीजन स्टार्ट होता है कोस्टल रीजन से, तो वहाँ से लेकर ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक यानी कि ट्वेंटी टू किलोमीटर तक इसको हम लोग टेरिटोरियल सी कहते हैं। उसके आगे अगर आप जाओगे तो फिर इसको और ट्वेल्व माइल्स तक जो है, ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक इसको कंटीजियस जोन कहते हैं, ठीक है। इसके और आगे जाओगे तो यहाँ तक जो है ये आपका टोटल 200 नॉटिकल माइल्स होता है, जिसे हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहते हैं। फाइन, ये बेस लाइन से आपको देखने को मिलेगा कि 200 नॉटिकल माइल्स तक हमारा क्या कहलाता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। अब फिशरीज़ जो है वो आपका यहाँ पे भी किया जाता है, यहाँ पे भी किया जाता है और यहाँ पे भी किया जाता है। अब इसके आगे तो हाई सी डीप सी हो जाता है जहाँ पे आपके शिप्स वगैरह चलते हैं, तो वहाँ कुछ नहीं होता है। यहाँ तक कि खेल है, इसको समझने की कोशिश कीजिए।
जो आपका कोस्टल एरिया से जैसे ही ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक हम लोग जाते हैं, जिसको हम लोग टेरिटोरियल सी कहते हैं, यहाँ पे जो फिशरीज़ होती है ये कम्प्लीटली किसके अंदर में आता है, यहाँ पे मॉनिटर करना, डेवलप करना, जैसे भी यहाँ पे व्यापार करना है वो सारा काम जो है स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है, ठीक है। लेकिन इसके आगे अगर बढ़ जाएंगे ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स के बियॉन्ड, कब तक, तो यहाँ पे आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, तो इतना जो एरिया होता है ना, इस एरिया में कौन आता है, तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट आते हैं, ठीक है, और यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट आते हैं। तो ये दो तरीके से फिशरीज़ का डिवाइड किया गया। अगर ये आपका स्टेटमेंट के फॉर्म में बनता है तो फिर आप कंफ्यूज मत होना कि ये कहाँ से आ गया। I hope कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं यहाँ पे, देखिए अब बात किया जा रहा है फिश क्रायो बैंक के बारे में। तो ये है क्या, ministry for fisheries, animal husbandry और जो डेयरी है उनके द्वारा अनाउंस किया गया है कि एक फ़िश क्रायो बैंक जो है वो सेटअप किया जाएगा। ये फर्स्ट टाइम पूरे वर्ल्ड में है जहाँ पे फ़िश क्रायो बैंक जो है वो इस्टेब्लिश किया जाएगा। चलिए देखते हैं इसके बारे में। इसमें क्या है ना कि फ़िश स्पर्म जो है वो ऑल टाइम अवेलेबल होगा। जो भी डिज़ायर्ड स्पीसीज़ है, यानी कि जो भी प्रजाति के यहाँ पे फ़िश है, तो फ़िश फार्मर के पास जो है डिज़ायर्ड स्पीसीज़ के वहाँ पे फ़िश स्पर्म हो गए, तो फ़िश स्पर्म को कलेक्ट करने के लिए यहाँ पे जो है फ़िश क्रायो बैंक बनाया जाएगा। जैसे आपका ब्लड बैंक होता है, ब्लड को एक जगह इकट्ठा किया जाता है। डीएनए बैंक बनाने की बात की जा रही है जिसमें कि बहुत सारे लोगों की डीएनए इकट्ठा किया जाएगा। वैसे ही फ़िश क्रायो बैंक है जिसमें कि फ़िश के स्पर्म को यहाँ पे कलेक्ट करके रखा जाएगा, ठीक है। इससे क्या होगा ना कि फ़िश प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, ठीक है। नेशनल फिशरीज जो डेवलपमेंट बोर्ड है वो यहाँ पे National Bureau of Fish Genetic Resources के साथ कोलैब करके इस तरीके का काम कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी फ़िश क्रायो बैंक जो है उसको इस्टेब्लिश किया जाए। Okay, so this is all about the fisheries sector. अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं कि इंडिया का प्रपोजल जो कि फिशरी सब्सिडी में है एट डब्ल्यू टी ओ। तो देखिए इसका क्या बात किया जा रहा है। इंडिया के द्वारा प्रपोज किया गया है स्पेशल और differential treatment for developing countries in case of fish subsidy. तो देखिए जो स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट होता है, यानी कि यहाँ पे आप समझो कि किसी किसी कंट्रीज़ को जो है स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है और अलग तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के तहत, तो इसी को यहाँ पे स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट कह रहे हैं। अब देखते हैं कि डब्ल्यू टी ओ में बात क्या की जा रही है। डब्ल्यू टी ओ के जो मेंबर है ना वो यहाँ पे नेगोशिएट कर रहे हैं कि फाइनलाइज करने के लिए कि किस तरीके से रूल्स लाना है जिससे कि जो यहाँ पे फिशिंग है आज की डेट में, उसमें आप देखो कि इलीगल, अनरिपोर्टेड और अनरेगुलेटेड जो फिशिंग हो रही है ना, उसमें जो सब्सिडीज़ देने की बात की जा रही है उसको ख़त्म करना है। और साथ ही कुछ सर्टेन फॉर्म्स ऑफ जो फिशरीज सब्सिडीज़ है उसको भी रोकना है, जिससे कि हम लोग यहाँ पे ओवर कैपेसिटी और जो ओवर फिशिंग हो रही है ना वो हम लोग कम कर सकें। सब्सिडीज़ देने से क्या होता है ना कि काफ़ी सस्ते हो जाते हैं, तो जो मछुआरे होते हैं और जो फिशरमैन होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो इस तरीके का फिशिंग एक्टिविटीज़ करते हैं, जिससे कि हमारी ओशन एक्टिविटीज़ भी आप देखो कि उसमें बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें ज़्यादा हो जाती है। और ये भी आपको पता है कि जब फ़िश पकड़ने के लिए जो मछुआरे जिस तरीके का नेट फेंकते हैं ओशन में, सीज़ में, तो उसमें और भी तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पकड़ा जाते हैं और भी तरीके के जो जीव जंतु होते हैं जो पानी में रहते हैं वो भी पकड़ा जाते हैं, उस नेट के अंदर ट्रैप हो जाते हैं, तो उससे उनको भी बहुत ज़्यादा नुकसान होती है। तो ओवर फिशिंग नहीं करना है, कायदे में रख कर ही फिशिंग करनी है। तो इसलिए यहाँ पर जितने भी डब्ल्यू टी ओ के मेंबर हैं वो इसको नेगोशिएट कर रहे हैं, कुछ नया रूल्स लेकर आ रहे हैं जिससे कि जो गलत तरीके से फिशिंग एक्टिविटीज़ हो रही है ना उसको एटलीस्ट रोका जाए। नेगोशिएशन जो है 2001 में ही लॉन्च किया गया था दोहा मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में। कुछ हार्मफुल सब्सिडीज़ भी यहाँ पे दी जा रही है जिसका एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि हर एक साल 14 बिलियन डॉलर तक का इसकी अमाउंट है। अब देखिए कि डेवलपिंग कंट्रीज़ की क्या डिमांड है। डेवलपिंग कंट्रीज़ की डिमांड है कि स्पेशल और डिफरेंशियल ट्रीटमेंट होना चाहिए जिससे कि जो छोटे-छोटे फिशिंग कम्युनिटीज़ है ना उसको प्रोटेक्ट कर सके। स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट की बात करूँ तो एक स्पेशल प्रोविज़न होता है जो कि मेनली डेवलपिंग कंट्रीज़ को ही दिया दिया जाता है, एक स्पेशल राइट उनको दिया जाता है और उनको अलाउ किया जाता है कि ठीक है आप इस तरीके का काम कर सकते हैं। क्योंकि आप देखो डेवलपिंग कंट्रीज़ एक डेवलपिंग स्टेज में होती है, वो इतना ज़्यादा सक्षम नहीं होते हैं, उनका बस एक मोटो होता है कि किस तरीके से वो जो भी काम करे उससे वो अर्न कर सके, वहाँ के लोग जो है उनकी लाइवलीहुड बेटर हो सके। तो इसलिए जो भी डेवलपिंग कंट्रीज़ है अगर उसमें अलग तरीके की बात है, जैसे कि इंडिया में आप देखो फिशिंग, फिशिंग जो कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए हमें जो है ना इस तरीके का डिफरेंशियल, अ, जो प्रेफरेंस है वो हमें मिलता है। इस तरीके का स्पेशल और डिफरेंशियल ट्रीटमेंट में आप देखो तो बहुत सारे फ्लेक्सिबिलिटीज़ भी दिए जाते हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ को। साथ ही साथ जब तक ये एग्रीमेंट आपका इम्प्लीमेंट नहीं हो जाता तब तक बहुत ज़्यादा यहाँ पे फैसिलिटीज़ भी दी जाती है। इंडिया का क्या स्टैंड है? इंडिया का स्टैंड है कि आप देखो कि एक डेवलपिंग कंट्रीज़ जो है वो एलिजिबल नहीं होते हैं एग्जेम्पशंस के लिए, यानी कि उसको बाहर रखे इस तरीके का नहीं होता है। अगर यहाँ पे जो gross national income per capita है वो अगर फाइव थाउजेंड डॉलर से अगर क्रॉस हो जाता है तीन कंसेक्यूटिव ईयर में तो उनको बाहर नहीं रखना चाहिए। अगर यहाँ पे दो परसेंट शेयर जो है वो ग्लोबल मैरीन कैप्चर का हो या फिर शेयर ऑफ एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और फिशिंग सेक्टर्स जो है वो टेन परसेंट से कम ना हो, तो इंडिया चाहते हैं कि उनकी जो फिशरी सब्सिडी है वो मेंटेन रहे, ठीक है। और उनका जो यहाँ पे, अ, फ्यूल को सब्सिडाइज़ करना, नेट को सब्सिडाइज़ करना, बोट को सब्सिडाइज़ करना, इससे क्या होगा ना कि यहाँ पे जो पुअर फिशर्स है उनकी लाइवलीहुड में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। तो इसलिए इंडिया चाहता है कि जो वो सब्सिडीज़ देते हैं अपने फिशरमैन को, तो इस चीज़ को कंटिन्यू रखना है। डेवलपिंग कंट्रीज़ जिसमें इंडिया भी आते हैं तो वो यहाँ पे यूनाइटेड नेशन की जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसके according effective special and differential treatment जो है ये कहते हैं कि डब्ल्यू टी ओ के फिशरी सब्सिडी नेगोशिएशन का एक इंटर, इंटरनल यहाँ पे इंटीग्रल पार्ट है। तो इंडिया इसको चाहते हैं कि ये कि ये कैरी हो, आगे भी कैरी हो। कंट्रीज़ जैसे कि यूएस और ऑस्ट्रेलिया है ये यहाँ पे अपोज करते हैं, ठीक है, कि डेवलपिंग कंट्रीज़ तो इस तरीके से नहीं सब्सिडीज़ वगैरह देना चाहिए। तो इसका भी आइडिया रखिएगा। लेकिन हम लोग चाहते हैं कि हमें हमारे जो फिशरी सेक्टर है उसको और डेवलप करने के लिए, हमारे यहाँ जितने फिशर्समैन हैं उनके लाइवलीहुड को और बेटर करने के लिए हमें इस तरीके की सब्सिडीज़ की ज़रूरत है। तो ये पूरी स्टैंड रही, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे आज हम लोग रोकते हैं, कल हम लोग स्टार्ट करेंगे एनिमल हस्बेंड्री के साथ। इसमें हम लोग देखेंगे नए फंड क्रिएट किए गए हैं और हमारे इंडिया में क्या पर्सपेक्टिव है, क्या क्या बातें रखी गई है। तो I hope कि आपकी, आपको आज का लेसन अच्छा लगा होगा। फिर कल मिलते हैं इसी टाइम पे। और अगर आपको कोई भी डाउट क्वेरी सजेशन है तो आप कमेंट कर सकते हैं और आप डेली यहाँ पे लेसन देखने के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जिससे कि आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आ, हमें हम लोग डेली यहाँ पे इसी टाइम पे मिलेंगे। तो मिलते हैं कल, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.